मेरा निवेदन है Sudhir Raj Singh जी आए और जो हमारा वी द पीपल का जो कंसेप्ट है जिस पर हम पिछले साढ़े चार महीने से मेहनत कर रहे हैं उस पर अपना प्रकाश डालेंगे।
सुधीर जी को इनवाइट कर।
Sudhir Raj Singh जी आ गए। धन्यवाद सर।
आज का जो कार्यक्रम है हमारा स्पेशल धम्मा का होता है, धम्म का होता है, और धम्म से संबंधित जो भी चीजें हैं उनका यहाँ जिक्र होता है, उनकी चर्चा होती है। एक तारीख और पंद्रह तारीख हमारी फिक्स है। वैसे तो हम तीन सौ पैंसठ दिन और पैदा होने से लेकर मरने तक सारा काम धम्म के अनुसार ही करते हैं, मगर धम्म और धम्मा का जानकारी ना होने की वजह से हमको पता नहीं चल पाता कि हम सारा काम धम्म के अनुसार कर रहे हैं। हम कोई भी काम करें दुनिया में, जब से हम पैदा होते हैं और जब से हम मरते हैं वो सब धम्म के अनुसार ही होता है। और जो बुद्ध को अच्छी तरह जानते हैं वो ये भी जानते हैं कि मरने के बाद भी धम्म के अनुसार ही काम होता है। तो यहाँ जो संघ है उसकी बात करेंगे, क्योंकि बुद्ध, धम्म और संघ ये तीन शब्द ऐसे हैं जो आपको निरंतर भारत में लगातार सुनाई देते रहेंगे, तब तक आप भारत में रहेंगे जब तक, और दुनिया में भी जाएँगे तो ये आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे। बुद्ध और धम्म और संघ भारत की पहचान है। अगर भारत का कोई सिनोनिम है, भारत का कोई अगर पर्यायवाची शब्द है तो वो बुद्ध है। अगर आप कहीं दुनिया में जाते हैं, विदेश में जाते हैं, और अगर आप अपने भारत के नाम को, देश को भूल जाएँ, आपका पासपोर्ट खो जाए और आपको उनकी भाषा ना आती हो, तो आप सिर्फ बुद्ध बोल देना, वो आपको भारत की एम्बेसी में छोड़ आएगा। इतनी गारंटी है, इतना बड़ा नाम है और इतने बड़े जगत गुरु हैं और इतने बड़े विश्व गुरु हैं और अकेले एकमात्र विश्व गुरु हैं पूरी दुनिया में जो जाने जाते हैं और जो माने जाते हैं। उन्होंने ही जो एक शब्द दिया वो दिया संघ, और संघ शब्द बुद्ध के बाद ही एग्जिस्टेंस में आया है, इससे पहले था नहीं। किताबें आप ढूंढ लेना, छान लेना, आपको संघ नहीं मिलेगा कहीं। संघ बुद्ध की प्रॉपर्टी है, बुद्ध का कॉपीराइट है। सिद्धार्थ गौतम का जब बुद्ध बनने के बाद में पहले जो लोग जुड़े तब से संघ बनना शुरू हुआ है, उससे पहले संघ नहीं होता था, उससे पहले संघ होता था। दो बातें ध्यान रखना, संघ जिसमें ग लगता है और संघ जिसमें घ लगता है, बहुत बारीक सा अंतर है। संघ जो है, जैसे हम कहते हैं संगत हो गई, या जो हम कहते हैं कि संगति में चला गया, ये संग से बना है, गै से बना है। और अगर घ लगा देंगे इसमें, संघ कर देंगे, तो इसका मतलब है कि बुद्ध के वो ट्रेंड टीचर, वो ट्रेंड प्रचारक, वो जो लोगों को सिखाते थे, वो जिन्होंने पूरे जीवन का एक व्रत लिया, वारित नियम लिए, वारित नियम से व्रत बना है, कि वो पूरी ज़िंदगी आजीवन सिर्फ़ एक समय के खाना खाने पर, वो भी पढ़ाने के बाद, यानी मेहनत करेंगे तो खाना मिलेगा, खाना खाएँगे और उस खाने के आधार पे पूरी ज़िंदगी अपना देंगे लोगों को सिखाने के लिए, पढ़ाने के लिए और लोगों की बुराई छुड़ाने के लिए और उनको इस जीवन में ये बताने के लिए कि जीवन क्या है। ये सारा काम जो लोग करते थे और जहाँ वो रहते थे एक साथ, उस एक साथ रहने के समूह को संघ बोला करते थे। और जब ये संघ बनना शुरू हुआ तो संघ के दुश्मन भी संघ में बहुत तेज़ी से बढ़ने लगे, क्योंकि काम बहुत ज़बरदस्त था, लोगों के कल्याण का था और जिन लोगों को लोगों का कल्याण नहीं करता, करना चाहते हैं या लोगों को तोड़ना चाहते हैं या लोगों को बांटकर तोड़कर फ़ायदा उठाए या उनमें बुराइयाँ डालकर फ़ायदा कमाते हैं, वो लोग संघ के दुश्मन हमेशा से बने रहे। तो वो क्या कहते थे? वो कहते थे कि बुद्ध संघ नायक है, जबकि बुद्ध संघ नायक नहीं है, बुद्ध धम्मिक है, बुद्ध सांघिक है और बुद्ध बौद्धिक है। तीन बुद्ध हैं, तीनों गुण उनके अंदर हैं, मगर बुद्ध संघ नायक नहीं है। कोई अगर ये कहता है कि बुद्ध संघ नायक है तो ये कल्पना बाद में गढ़ी गई है, क्योंकि संघ का नायक संघ ही होता है। दुनिया में ये पहला ऐसा सिस्टम था जो बुद्ध ने बनाया। हालाँकि ये वज्जी लोगों से और खुद साके गणराज्य में था, मगर इसको डेवलप किया, इसके नियम बनाए। तो इसका ये नियम था कि संघ का नायक संघ ही रहेगा। लोग उन पर आक्षेप लगाते थे कि बुद्ध संघ के नायक हैं, जबकि बुद्ध कभी संघ के नायक हो ही नहीं सकते, क्योंकि संघ का जो प्रारूप है, संघ की जो संरचना है, उसका संघ ही नायक होता है। जब तक संघ रहेगा, उसका नायक संघ रहेगा, संघ खत्म हो जाएगा, बात खत्म हो जाएगी। तो वो प्रचारित क्या करते थे? घोषित करते थे कि कैसे इस संघ को तोड़े और कैसे संघ को खत्म करें। संघ को तोड़ने के लिए और खत्म करने के लिए बहुत सारी बातें बनाई गई और बहुत सारी बातें की जाती हैं। जैसे ये आरोप लगाया जाता है कि बुद्ध उसके नायक रहे हैं, तो ये बात कहीं किसी भी साहित्य में नहीं मिलती कि बुद्ध उसके नायक रहे हैं। बुद्ध उसके एक ऐसे ही टीचर रहे हैं कि जो जिन्होंने शुरुआत की और धर्म बनना शुरू हुआ, संघ बनना शुरू हुआ और उनके बुद्ध से चीजें लोगों को फायदे में आने लगी। लगभग 500 साल बाद बुद्ध को खत्म करने के लिए पूरी कोशिश की गई। तो बुद्ध को खत्म करने के लिए या किसी संत को खत्म करने के लिए तीन बातें हमेशा की जाती हैं और वो अभी भी की जाती हैं और अभी भी की जा रही हैं, चाहे वो डॉक्टर Ambedkar हैं, चाहे आने वाले कोई भी लोग हैं या जो पहले लोग हैं उनको। क्या किया जाता है? एक तो उनका रूप बिगाड़ा जाता है, उनके साहित्य का रूप बिगाड़ा जाता है और उनको व्यक्ति में बदला जाता है। बुद्ध के बारे में कोई नहीं जानता कि बुद्ध की शकल कैसी थी, बुद्ध का रूप कैसा था, बुद्ध का रंग कैसा था, बुद्ध के कान कैसे थे। तो उनके फोटोओं में बाल भी बना दिए, जबकि साहित्य ये कहता है कि मुछ मुंडा है, गल मुछ मुंडा है, और जितना मुंडा शब्द है, यानी जो मूड़ा है, मुंडी है, मुंडा है, मुंडे हैं, इसका मतलब है जिनके बाल नहीं है। और वो बाल इसलिए नहीं रखते थे, खाली जो उनका सर है इसी पे बाल नहीं होते थे, बाकी वो शरीर के सारे बाल भी नोच लेते थे, नोच नोच कर हटाते थे, ताकि जब वो ध्यान करें तो उनके शरीर का कोई बाल हिले ना, क्योंकि अगर शरीर का बाल हिलेगा ध्यान करते समय तो ध्यान टूट जाएगा। और बुद्ध, जब बुद्ध या अरहत भिक्खु जितने होते थे वो बहुत गहन ध्यान करते थे, इतना गहन ध्यान करते थे कि अगर शरीर का एक बाल भी हिल गया तो उनका ध्यान टूट जाता था। इसलिए ये ज़रूरी था कि उस साधना में, उस vipassana में उनको सारे बाल हटाने पड़े, क्योंकि वो 24 घंटे ही साधना में, vipassana में और तपस्या में और ये meditation में रहते थे, इसलिए वो हमेशा अपने बाल को खत्म करते थे, यहाँ तक कि अपनी आईब्रो भी हटा लेते थे, पलकें भी हटा लेते थे, क्योंकि बाल कोई भी होगा तो डिस्टर्ब करेगा। इसलिए उनको मुंडा कहा जाता था, मुंडे लोग कहा जाता था। तो ये सारे मुंडे लोग जितने भी थे ये बुद्ध थे। तो अगर बुद्ध मुंडे थे, क्योंकि बुद्ध संघ से अलग नहीं है और बुद्ध का कोई अलग नियम नहीं है, बुद्ध के वही नियम है जो संघ के नियम है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि बुद्ध अपने भिक्षुओं के लिए तो नियम ये रखें कि वो बाल नहीं रखेंगे और अपने लिए ये नियम रखें कि बाल रखेंगे, फिर तो संघ खत्म हो जाएगा, फिर तो समानता का नियम नहीं हो जाएगा, फिर तो बुद्ध बुद्ध नहीं रहेंगे। इसलिए जो कहानियाँ है वो कहती हैं कि वो मुंडा थे और वो मुंडे थे और मुंडों के बारे में कई बार कहानी आती हैं। तो फ़ोटो बाद में बिगाड़े गए, उनके माथा ऊँचा दिखाया गया, माथा किसी का ऊँचा नीचा हो सकता है, ये बात मानी जा सकती है, मगर बुद्ध भी बाल कटाया करते थे। ऐसा एक मैंने मूर्ति देखी है जिसके अंदर उनके बाल नहीं है और वो पूरी तरह से गायब हैं, बाकी की सारी की सारी उनका सर ऊँचा करके, शायद उनको नायक बनाने की कोशिश करके अलग से दिखाने के लिए कि ये नायक है, अलग से दिखाने के लिए कलाकारों ने अपने भाव में आके, अपनी एक तरह से कहें भक्ति में आके, 500 साल बाद भक्ति डेवलप हो जाती है किसी महापुरुष के, के साथ में, तब ये फ़ोटो उन्होंने बनाए होंगे। उसके बाद में उनके कान बहुत ज्यादा लंबे दिखाए गए, जबकि किसी साधारण मनुष्य के, क्योंकि कान थोड़े बहुत लंबे हो सकते हैं, मगर इतने लंबे लंबे कान कर दिए कि कई बार तो बड़े अजीब से लगते हैं कि वो कान कैसे किए हैं। चौरासी उनके चिन्ह दिखाए गए जो कि थोड़े से अतिशयोक्ति में आते हैं, और बुद्ध ने कभी अपने चिन्हों के बारे में, अपने परिवार के बारे में, अपने बारे में कोई जिक्र नहीं किया, क्योंकि कोई बुद्ध अपने बारे में कभी नहीं कहता, अपने परिवार के बारे में कभी नहीं कहता। बुद्ध सब कुछ छोड़ चुका होता है, जो छोड़ता है वही बुद्ध बनता है। और बुद्ध जब बुद्ध बन गए तो वो अपनी गुणगान या अपनी मान या प्रशंसा क्या करेंगे, और अगर प्रशंसा करेंगे या अपने व्यक्तिवाद में जाएँगे या अपने बारे में बताएँगे तो फिर बुद्ध नहीं रहेंगे। तो ये बात के साहित्य में जो घालमेल होती हैं, जो चीजें होती हैं, हम उनको आँख बंद करके मान लेते हैं भक्ति और भाव में, और ये बिना सोचे, क्योंकि बिहार के जो लोग रहे हैं आज के समय के, उस समय के मगध के लोग रहे हैं, मगध में आज भी दरमियाने किस्म के लोग रहते हैं, यानी कि कम हाइट के लोग रहते हैं, और वहां तापमान ज्यादा होता है तो काले रहते हैं, और वहां गर्मी रहती है, इसलिए गोरी नस्ल होने का या गोरे लोग होने का वहां कोई चांस नहीं है, और उनकी नाक भी मोटी होती है जैसी भारत के लोगों की होती है। मगर जब किसी को खत्म करना होता है, किसी संत को खत्म करना होता है, क्योंकि देखा तो किसी ने है नहीं, तो सारी कल्पना है, तो उसको कल्पना में भक्ति में बहुत सुंदर बनाया जाता है, और इतना सुंदर बनाया जाता है कि बाकी सब उससे निम्न लगे, बाकी सब उससे छोटे लगे, और भक्ति आगे बढ़े, भक्ति भावना आगे बढ़े, और उसका सिद्धांत और उसकी जानकारी पीछे चली जाए।
फिर लोग ऐसी ऐसी कहानियाँ गढ़ते हैं, ऐसे ऐसे गाने, ऐसे ऐसे गाने गढ़ते हैं, ऐसी ऐसी बातें करते हैं और ऐसे ऐसे फ़ोटो बनाते हैं कि व्यक्ति फ़ोटो में, उसके गानों में, उसकी भावना में बह जाता है और संत की बात खत्म हो जाती है। इसलिए vipassana चली गई भारत से, इसलिए धम्म चला गया भारत से, इसलिए लोग भूल गए कि बुद्ध ने बेसिकली किया क्या था और क्या उन्होंने सिखाया था। ये जानकारी भारत से पूरी तरह से चली गई और हमको भी नहीं मिलती अगर ये vipassana के थ्रू नहीं मिलती। इसलिए जब यहाँ कोई ये कहता है कि vipassana ज़रूर करें तो एक बार चले जाना चाहिए, जाके देखना चाहिए कि बुद्ध ने क्या किया है। शायद जीवन में समझ आ जाए और जीवन वहाँ से आरंभ हो जाए। और किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो buddhist होना चाहता है या अपने आप को buddhist कहता है, उसको तो ज़रूरी जाना चाहिए। और दूसरी तरफ़ से जो खत्म करते हैं, वो खत्म करते हैं उस व्यक्ति का, उस संत का सारा नामो निशान मिटाकर, यानी उसकी पहचान खत्म कर देंगे, उसकी चीज़ें खत्म कर देंगे या उन चीज़ों को बदल देंगे, उनमें मिक्स कर देंगे, अपनी बात मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में उसको कहेंगे कि ये चीज़ ऐसी नहीं थी, वैसी नहीं। तो बुद्ध को सब तरफ़ से खत्म किया गया, मिक्स किया गया उनके साहित्य में, उनके रूपरेखा बदल दी गई, उनकी बातें तो कोई बताता नहीं है और जो बताता है वो बातें बदल के चमत्कारिक कर दी गई, ऐसी कर दी गई कि जो गले उतरती नहीं है, उनको समझाने में पूरी ज़िंदगी निकल जाती है, आप समझा नहीं सकते क्योंकि वो बदली हुई बातें बहुत ज़्यादा कठोर और कठिन होती हैं। और सबसे ज़्यादा जब किसी संत को खत्म करने में कामयाबी नहीं मिलती तो उसको कहते हैं अपने में मिक्स कर लेना चाहिए, अपने में मिला लेना चाहिए। तो बुद्ध को मिक्स करने के लिए, यानी संघ को मिक्स करने के लिए बहुत सारी बातें हुई और उन बातों में बड़ी प्रमुख बातें हैं। वो सारी की सारी इसलिए बातें हैं क्योंकि समण से वमण बना दिया, यानी कि जो एक व्यक्ति बुद्ध जो समण है और जिसका पूरा संघ समण है, उसको ये कह दिया कि वो वमन है और वमन को भी बाद में ब्राह्मण में बदला और कह दिया, उनसे कहलवा भी दिया और बुद्ध का बग भी डाल दिया। ऐसा उनके साथ किया। उनको खेती से क्षेत्रीय में बदल दिया। उनके पिता खेतीय थे, किस, किसान थे, खेती करते थे, वो खुद खेती करते थे, उनको क्षेत्रीय में बदल दिया, उनको क्षेत्रीय कह दिया, उनको क्षत्रिय कहना शुरू कर दिया। उनके हाथ में ऐसा कर दिया जैसे धनुष बाण तीर उनके हाथ में है, वो लगातार युद्ध कर रहे हैं, जबकि उस समय ऐसे युद्ध नहीं थे, उस समय सेनाएँ भी नहीं थी, क्योंकि सेनाएँ तो जो सैन्य बिंबिसार है, सेना वहाँ से आरंभ हुई है, उससे पहले सेना भी भारत में थी नहीं, तो उनको क्षत्रिय कह दिया बाद में, और छत्र को भी छत्र वाला कह दिया, यानी खेती से क्षेत्रफल वाला बनाया और क्षेत्रफल से क्षेत्रीय बना दिया। फिर उसके बा, उनके बाद में उनको साधारण मनुष्य से गॉड की उपाधि देने लगे और उनको गॉड बना दिया। साधारण मनुष्य मतलब उनको खत्म करने का इतने तरीके बनाए कि उन्होंने खुद कहा है कि मैं तो साधारण मनुष्य हूँ, और उनको गॉड की उपाधि देने में लगे पड़े, और यहाँ तक कि उनको अवतार भी घोषित कर दिया। हालाँकि अवतार का मैंने एक वीडियो बनाया, आप देख सकते हैं। अवतार का मतलब है निम्न करना, छोटा करना।
उनको अवतार भी बना दिया गॉड का। ये उनको खत्म करने का प्रोसेस बहुत तेजी से किया और उनके साधारण से और सहज से ज्ञान को, छोटे से ज्ञान को चमत्कारिक ज्ञान में बदल दिया और ऐसे ऐसे चमत्कार उनके ज्ञान के साथ जोड़ दिए कि अब बुद्ध को बुद्ध की बातों से समझना ही बड़ा मुश्किल हो गया। जो लोग vipassana करते हैं वो तो समझ जाते हैं कि बुद्ध क्या है, मगर जो vipassana ही करनी करते और कहानियां सुनते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं। और ये बहुत बड़ा झगड़ा चल रहा है भारत के अंदर, क्योंकि जब हम कहते हैं कि बाबा साहब ने साइंटिफिक बुद्ध बताए हैं और किताबों में चमत्कारिक बुद्ध होता है, तो आदमी कंफ्यूज हो जा-, हो जाता है कि बाबा साहब की बात माने या चमत्कारिक बुद्ध की उन किताबों को माने जो किताबें बाबा साहब ने या, अ, किसी ऐसे व्यक्ति ने लिखी नहीं है जो जानकार है और जो उन्होंने लिखी है जो हम लोगों को बुद्ध को खत्म करना चाहते हैं। और यहाँ तक कि जो उनकी गौतम चर्या थी, गौतम जहां भी शब्द गो लगता है इसका मतलब गौतम से आता है। गौतम चर्या का मतलब है कि गौतम पूरे दिन जो चर्या करते हैं, पूरे दिन जो काम करते हैं उसको गौतम चर्या बोलते हैं। चार तरह की चर्या होती है, उस गौतम चर्या को गाय की चर्या बोल दिया, यानी कि गौचर बोल दिया कि गाय चल रही है, जबकि गौतम चलता है। गौ तो गौ जहां शब्द आता है वहां गौतम से गाय, जबकि गाय को पाली के अंदर धेनु बोलते हैं, गौ नहीं बोलते, गाय नहीं बोलते, क्योंकि गाय यहाँ का है भी नहीं। गाय सफेद रंग का जानवर है, वो ऊपर का पहाड़ों का जानवर है, यहाँ का है नहीं। मगर गौतम चर्या को उन्होंने पूरी पूरी तरह से गोचर कर दिया और उनके पद दिखा को पद दीक्षण कर दिया। यानी पद दिखा वो था कि जो उनका रास्ता है उसको देखना है। पद दिखा का मतलब होता है पदों के देखना, यानी कि उनके जो पद हैं जो उन्होंने बोले हैं उन पदों को देखना, और पद को बदल दिया पैर से, और पैर से कह दिया कि पैरों को देखो, तो लोग पैर भी पूजने लगे। ये बातें संघ को खत्म करने के लिए और बुद्ध को खत्म करने के लिए संघ में ही मिक्स की गई हैं। इसलिए जहां भी लोग संघ बनाएं उनको कुछ बातें हमेशा सावधान रहना चाहिए, क्योंकि संघ की जो संघ को खत्म करने के काम तब किए गए थे वो संघ को खत्म करने के काम हमेशा किए जाएंगे जब भी आप संघ बनाओगे। क्योंकि आप संघ बना रहे हो तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि यहाँ जो लोग आएंगे कुछ यहाँ धन, धन इकट्ठा करने आएंगे, क्योंकि संघ में कुछ लोग आते थे तो वो खाना खाने के लिए आते थे, उनको खाने में उनको लगता था कि यहाँ खाना आसानी से मिल जाएगा, इसलिए वो धम्म सीखने नहीं आते थे, वो खाना खाने के लिए आते थे। यहाँ जितने लोग आएंगे वो जनबल चाहेंगे, यानी उनको ये लगेगा कि संघ में बहुत लोग इकट्ठे हो रहे हैं तो इसको यहाँ से कुछ लोग ले जाएं, कुछ फोन नंबर ले जाएं, कुछ यहाँ से हम कॉन्टेक्ट ले जाएं, उनसे हम बात करें, उनसे हम फायदा करें। यहाँ कोई डॉक्टर इंजीनियर आता है तो उनसे हम फायदा उठाएं। ऐसे लोग उस समय भी आए थे जब एक व्यक्ति खुद बुद्ध का सगा भाई संघ के जनबल को 500 भिक्षुओं को तोड़कर ले गया अपने साथ। तो जनबल से सावधान है, क्योंकि यहाँ लोगों को फुसलाया जाएगा, बहलाया जाएगा। आप संघ बना रहे हो तो संघ में ये प्रक्रियाएं उस समय भी चली थी, अब भी चली थी, इनकी सावधानी उस समय भी बताई थी, आपको भी उसकी सावधानी मैं बता रहा हूं कि जब यहाँ से लोग आए तो वो आपको बगलाएंगे, वो यहाँ से लोगों को लेके जाएंगे, कोई इंश्योरेंस करेगा, कोई बीमा करेगा, कोई बिजनेस करेगा, कोई फायदा उठाएगा।
पूछें उससे, जानकारी लें, खाली वी द पीपल संघ के नाम से पिघल ना जाएं। ये ना सोचें कि भाई संघ में सब लोग एक से होते हैं, तो जानकारी लें, मदद कर सकते हैं आप उनकी। यहाँ जो लोग आएंगे वो प्रसिद्धि के लिए आएंगे, क्योंकि भिक्खु के संघ में, बुद्ध के संघ में लोग इसलिए प्रसिद्धि पाने आते थे कि भंतों को बड़ा सम्मान मिलता था, मान मिलता था, प्रसिद्धि मिलती थी, उनको लोग नमस्कार करते थे, उनकी इज्जत करते थे। तो यहाँ लोग, बहुत सारे लोग ऐसे आएंगे कि वो यहाँ प्रसिद्धि पाने के लिए आएंगे। जो उस समय के जो लोग थे वो मान सम्मान के लिए उसमें शामिल हो गए कि हमें कहीं इज्जत नहीं मिलती, तो उन्होंने चीवर पहन लिए, कपड़े पहन लिए कि हमको यहाँ कुछ मान सम्मान मिलेगा। लोग भिक्षुओं को झुककर नमस्कार करते थे, यहाँ के उनके कपड़ों को भी नमस्कार करते थे। वो अभी भी भिक्षु संघ के अंदर होगा, उससे सावधान रहना चाहिए। और लोग यहाँ नेतृत्व के लिए आएंगे कि उनको नेतृत्व मिल जाए। नेतृत्व करने के लिए वो पूरी तरह से ड्रामेबाजी करेंगे, सारे काम करेंगे ताकि नेतृत्व उन्हें मिल जाए। ऐसा उस समय भी हुआ था कि लोगों ने काम नहीं किया और नेतृत्व के लिए लड़ाई झगड़े किए, उनको नेतृत्व चाहिए बिना काम करे। और कुछ लोग यहाँ अपनी अनैतिक इच्छा पूरी करने के लिए आएंगे, उनके खुद के एजेंडे होंगे, वो एजेंडे लागू कराने की यहाँ कोशिश करेंगे और एजेंडे लागू नहीं होंगे तो वो क्या करेंगे, यहाँ आके वो पूरी पूरी गंदगी यहाँ संघ में डालेंगे और संघ में उल्टी सीधी हरकत करके चले जाएंगे। इन लोगों की, इन ऐसे लोगों की बुद्ध ने साफ साफ पहचान बताई है। वो लोग क्या करते हैं, वो धम्म नहीं का कोई काम नहीं करते, वो संघ का कोई काम नहीं करते, वो बुद्ध का कोई काम नहीं करते। उनका उद्देश्य होता है यहाँ आके अपनी बात को मनवाना। वो बहुत ज्यादा बोलेंगे, बहुत ज्यादा झगड़ा करेंगे और संघ के नियम का फायदा उठाएंगे। संघ का नियम है सबको समानता है, संघ को नियम है कि सब बोल सकते हैं, संघ का नियम है कि सबको अपनी बात रखी जा सकती है, संघ का नियम है कि सारे नियम सबके बराबर हैं और संघ का नियम है कि सबको बराबर का अधिकार है। तो वैसे लोग उनकी पहचान रखना, जो संघ के अधिकारों का तो इस्तेमाल करेगा मगर संघ की जिम्मेदारियों से भागेगा, वो संघ में काम नहीं करेगा, वो आते ही यहाँ पर बहुत ज्यादा शोर मचाएगा, मुझे ये अधिकार चाहिए, मुझे वो अधिकार चाहिए, देखो संघ में ऐसा होता है, देखो संघ में वैसा होता है, अरे ये काय का संघ है जब इसमें समानता नहीं है, मुझे बोलने नहीं दिया गया, मुझे ये नहीं, काम कुछ नहीं करेगा, जिम्मेदारी कुछ नहीं लेगा। और संघ का अगर आपने कोई काम उसको दे दिया तो तीसरे दिन दिखाई नहीं देगा। और जब उसकी बात नहीं बनेगी तो यहाँ से जाएगा तो ये कह के नहीं जाएगा कि मैं यहाँ अपने काम के लिए आया था, मेरा अपना एजेंडा था, मैं अनैतिक तरीके से आया था, मैं यहाँ प्रसिद्धि के लिए आया था, मैं यहाँ मान सम्मान के लिए आया था, मैं यहाँ से फोन नंबर ले जाने के लिए आया था, मैं यहाँ से लोगों को ले जाने के लिए आया था। वो कहेगा अरे यहाँ तो एक ही आदमी बहुत बोलता है, यहाँ तो चार आदमी बहुत बोलते हैं, यहाँ तो आठ ही आदमी बहुत हैं, यहाँ तो हमारी बात सुनी नहीं जाती है, ये तो व्यक्तिगत हो गया, ये तो ऐसा हो गया, यहाँ तो सारा का सारा सिस्टम बड़ा खराब है, यहाँ तो कोई आदमी की इज्जत नहीं है। संघ में संघ की इज्जत से बड़ी किसी की इज्जत नहीं होती। ऐसी ऐसी बातें कर कर वो संघ को तोड़ने और भ्रम करके और निकल जाएंगे। उनका ध्यान रखिए कि कौन तेजी से आया और कौन तेजी से निकल गया, क्योंकि ठहरेगा वही जो संघ में काम करेगा, और जो काम करेगा वो समझ जाता है कि बोलने में काम नहीं है, काम करने में काम है। संघ में, बुद्ध के संघ में बहुत लोग आए और बहुत लोग गए और बहुत लोगों ने तोड़फोड़ करने की कोशिश की।
मगर संघ टस से मस नहीं हुआ, क्योंकि उसमें जो स्थिर लोग थे और जो स्थिर हो गए और जिनको ये समझ में आ गया कि मुक्ति का मार्ग संघ है, जिनको ये समझ में आ गया कि बाकी सब बेकार की बातें हैं, अगर हम इकट्ठे रहेंगे तो हम बचेंगे, अगर हम इकट्ठे नहीं रहेंगे तो हम मारे जाएँगे, वो लोग टस से मस नहीं हुए। उन लोगों की वजह से आज हम ज़िंदा हैं, उन लोगों की वजह से आज भारत के अंदर बुद्ध का नाम है, उन लोगों की वजह से आज भारत बचा हुआ है और उन लोगों की वजह से ही भारत बसता चला रहा है और उन लोगों की वजह से ही भारत बचेगा। इसलिए जुड़ना और जोड़ना और संघ में रुकना और ठहरना और संघ को जानना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके लिए अगर आप बुद्ध की शरण में जा सकते हैं खाली vipassana करने के लिए तो कर लीजिए, क्योंकि आज धम्म का दिन है, धम्म में vipassana बहुत ज़रूरी है, ठहरा बहुत आता है, उससे जानकारी बहुत होती है। व्यक्ति यहाँ डॉक्टर यूवी सिंह जैसा भी हो सकता है कि अगर जो काम दे दिया तो काम कर लिया, नहीं तो चुपचाप पूरे दिन सुनते रहते हैं, ज़ीरो आपने बोलते हैं। वो जानते हैं क्योंकि वो vipassana करके आए हुए हैं, वो जानते हैं कि संघ की ताकत क्या है, इसलिए वो सत्तर साल की उम्र में भी यहाँ लगे हुए हैं। उन्हें पता है कि अगर संघ होगा तो संघ शक्ति होगी, संघ में शक्ति होगी, संघ बिखर जाएगा तो शक्ति नहीं होगी। यहाँ वो जो लोग जो थोड़ा टसमस होके आ रहे हैं, वो अपने आप को नापें और तोलें और देखें और जानें कि क्या संघ के बिना कहीं मुक्ति है, क्या बिना इकट्ठे हुए कोई काम हो सकता है, क्या अभी भी कोई एक्सपेरिमेंट करना बाकी है, क्या जो हमारे महापुरुषों ने एक्सपेरिमेंट किए हैं वो कम है। सबने तो कहा है कि इकट्ठे होना है, अलग अलग तरीके से कहा है, किसी ने कहा है कि ऑर्गेनाइज होना है, किसी ने कहा है कि संघ में जाना है, किसी ने कहा है कि संगत करनी है, सबने एक ही वाक्य बोला है, तो उसके कुछ जिम्मेदारियाँ भी होती हैं, खाली उसके अधिकार ही नहीं होते। यहाँ संघ में जो आदमी आता है उसे पहले दिन में सारे अधिकार मिल जाते हैं, तो पहले दिन में सारी ज़िम्मेदारी भी तो मिलती है। जो लोग पहले से काम कर रहे हैं, जो लोग पहले से ज़िम्मेदारी निभा रहे हैं, ज़ाहिर सी बात है कि संघ में उनकी उम्र ज्यादा बड़ी होती है। अगर कोई करमवीर सिंह, अगर कोई राकेश कुमार या अगर कोई यहाँ भागचंद पिंगोलिया दस दिन से या बीस दिन से या तीन दिन से या तीन महीने से या छह महीने से लगे हुए हैं, तो उनकी उम्र छह महीने है। और कोई व्यक्ति अगर आज ही यहाँ आएगा तो वो उनसे छह महीने छोटा है। उम्र का यहाँ लेन देन नहीं होता, यहाँ काम का लेन देन होता है, ये संघ का नियम है। तो उनको ज्यादा जो लोग काम कर, ज्यादा समय से ठहरे हुए हैं उनको इज़्ज़त देनी ही पड़ेगी, ये संघ का नियम होता है। और उनको ठहरने के लिए यहाँ इंतज़ार करना पड़ेगा। पहले दिन से ही अगर आप यहाँ सारे अधिकार का इस्तेमाल करोगे तो पहले दिन से ही आपको सारी जिम्मेदारियों का भी अधिकार है। खाली बोलने और खाली भाषण देने के लिए संघ नहीं होता, संघ में भाषण नहीं चलता, संघ में तो सिर्फ़ काम चलता है। बोलने के लिए अगर आपको बोलना है तो आप बोल सकते हैं, मगर संघ को सीखने के बाद बोलेंगे तो बेहतर होगा, उससे आपको इज़्ज़त भी मिलेगी, आपको सुरक्षा भी मिलेगी, आपको प्यार भी मिलेगा और आपके बच्चे बच भी जाएँगे। क्योंकि जिद्द है ज़िंदा रहने की, अब जिद्द है जुड़ने की, अगर जुड़ेंगे तो जिंदा रहेंगे। गले में तलवार सारी हम बार बार बताते हैं, सभी लोग बताते हैं कि अब हमारे पास समय नहीं है, हमको जुड़ना है।
जुड़ जाएंगे तो बच जाएंगे, और अगर नहीं जुड़े तो बच नहीं सकते। इस बार बुद्ध नहीं आने वाले जो आपको संघ के नियम बताएंगे या संघ बताएंगे, इस बार Ambedkar नहीं आने वाले जो आपको कहेंगे कि संगठित हो जाओ, इस बार महापुरुष नहीं आने वाले जो आपको कहेंगे कि संगत करो। इस बार तो आप ही महापुरुष हैं, आप ही बुद्ध हैं, आप ही Ambedkar हैं। समझ में आती है बात तो तुरंत जुड़ जाना चाहिए, और अगर समझ में बात नहीं आती है तो मरने के लिए तैयार रहना चाहिए, क्योंकि मौत उसी को नहीं कहती कि जब आपके गले पे कोई तलवार काटेगा, मौत उसको भी कहते हैं जब आपके सारे अधिकार चले जाएंगे, जब आप बोल नहीं सकते, जब आप वोट नहीं डाल सकते, जब आप कुछ बन नहीं सकते, जब पढ़े लिखे होने के बावजूद भी आपको वो काम नहीं मिलेगा जो काम आपने सीखा है, आपको वो काम दिया जाएगा जो काम आपको पनिशमेंट में आपके सारे महापुरुषों को दिया गया, जो आपके सारे पूर्वजों को दिया गया। जिसको जूता गांठना है वो जूता गांठेगा, जिसे टट्टियां उठानी है वो टट्टियां उठवाएगा, क्योंकि यही काम होते हैं उन लोगों के जो इकट्ठे नहीं होते। जो लोग इकट्ठे हो जाते हैं वो बड़े-बड़े अफसरों में बैठते हैं, वो बड़े-बड़े ऊपर नियम बनाते हैं, पॉलिसी बनाते हैं, क्योंकि बाबा साहब ने आपको इकट्ठा किया तो आपको वो अधिकार आ गए। आप में इकट्ठे होने की अकल होगी तो आपके बच्चे वो काम करेंगे, और आप में अगर इकट्ठे होने की अकल नहीं होगी तो बच्चों को कह के जाना कि बच्चों, हमने तो बाबा साहब के इकट्ठे हुए का फायदा उठाया, हम इतने निकम्मे नारा थे कि हमको ये समझ में नहीं आई कि इकट्ठा होना चाहिए, इसलिए हम इकट्ठे नहीं हुए। अब तुम वही काम करना जो तुम्हारे दादा और परदादा करते थे, अब हमें माफी कर दो, हमारे बस की था नहीं, हम तो बड़े निकम्मे थे। कुछ लोगों ने हमसे कहा जरूर, मगर हम समझे नहीं, हम तो अपने ईगो और अहम में टकराते रहे, हम तो अपनी झूठी इज्जत ढूंढते रहे। संघ की इज्जत से ज्यादा हमने अपनी बड़ी इज्जत मानी, संघ से बड़ा हमने अपने आप को खुद माना, अपने अहंकार को हम संघ से बड़ा ले आए, इसलिए हम कुछ नहीं कर पाए। ऐसा बोल के जाना, ऐसा वसीयत में लिख के जाना। और अगर जुड़ गए संघ से तो बच्चों को शान से कहना कि तुम्हारे जो बाप दादा थे संसद में डॉक्टर Ambedkar ने संविधान बनाया, और हम तुमको बता के जा रहे हैं कि तुम दुनिया के संविधान बनाओगे, ऐसी उनको शिक्षा देके जाना, तब ये संभव होगा। जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीत जीतेंगे, जब जब जुड़ेंगे तब तब जीतेंगे। पहले भी जुड़े हैं तब जीते हैं, अब भी जुड़ेंगे तभी जीतेंगे, अगर नहीं जुड़ेंगे तो नहीं जीतेंगे। धन्यवाद।